बेवो करीना कपूर खान के बेड़े के जन के बाद जिस तरह से उन्हें ट्रॉल किया गया था तैमूर की बाद की जाया तैमूर की शोटे भाई के बाद की जाया करीना और सैफ ने पूरी तरह से तयारी कर ली है कि वो अपनी तरब से कोई भी डिसिजन नहीं लेंगे अब अपने बच्चे को लेकर फिर चाहे नाम की ही बात क्यों नहीं हो इसी कारण से करीना कपूर खान और सैव के बेटे के नाम को लेकर अब तक ऐलान नहीं किया गया है चले हम आपको इसके अलावा जानकारी दे दे कि करीना और सैफ के बेटे के नाम के लिए जिम्मेदारिया करीना ने अपनी मा बभीता पर सौपी है जी हाँ एक रिपोर्ट के अनुसार कहा जा रहा है कि करीना कपोर खान के बच्चे का नाम करीना सैफ के दूसरे बच्चे का जो नाम है उस नाम को देने के लिए इन दोनों ने उस नाम को लेकर डिसिजन लेने के लिए दूसरे बच्चे को सही नाम देने के लिए इनोंने पूरी जिम्मेदारिया जो है अपने घर के बड़ों को सौप दी है यानि कि अब तैमूर को लेकर जो उन्हें सीख मिली है करीना ने इंटर्वियू में पहले ही कहा था डिलीवरी से पहल वो इस बार वो गलती नहीं करेंगी जो गलती उन्होंने अपने बड़े बेटे के नाम को लेकर की थी यानि कि अपने मन पसंदी दे नाम को कभी भी वो नहीं देंगी नाम अपने बेटे के लिए इसलिए करीना कपूर और सैफ ने मिलकर डिसाइड किया कि शर्मिला अगर नहीं तो फिर बबीता कपूर जरूर नाम रखना चाहे तो रख दे लेकिन बबीता कपूर और शर्मिला चेगोर को ये जो हग दिया गया है सैफ और करीना ने मिलकर कही न कहीं बबीता कपूर के लिए ये बड़ी खुश खबरी है क्योंकि बबीता अपने नाती का नाम अपने मन पसंद के अनुस्वार रख सकती है नेक्षने निजूम से रुब तिगर पूर